कि मैं किस किस वे में क्या कर रही हूँ। आपको पता है, ये तो चलो सोशल मीडिया लाइफ है, मेरे ससुराल भी बहुत बड़ा है ना, और मैं डे वन से मैंने सारी चीज़ें मैनेज की है। मैंने मेरे बच्चे को भी गुड़गांव पढ़ाया है, मैंने मेरे पूरे ससुराल को भी रखा है, पूरे पीयर वालों को भी रखा है, और बहुत बड़ा ससुराल है मेरा, छोटा मोटा नहीं है। और सिर्फ बच्चे को पढ़ाना नहीं होता है, बच्चे को
बुढ़ापे में बच्चा पैदा करे, ऐसा कौन बोलता है कि आप ही लोग का हाथ है, आप ही लोग का मोबाइल है, मेरा तो है। बोलता हाँ मैं तो बहुत अच्छी हूँ, मेरे संस्कार बहुत अच्छे, मैं तो, तो बोलते हूँ कैसे ड्रेस पहनी है वो। मेरा बस एक ही क्वेश्चन है उन लोगों से जो बोलती हैं कि अरे इसके पति ने सर पे चढ़ा रखा है। So hey guys, welcome back to my another video. तो मैं पल्लवी, मेरे इस अनदर वीडियो में आप लोग का स्वागत है। तो मैं बात करने वाली हूँ आज सरिता जी के बारे में। जी हाँ, मैंने इनका एक ब्लॉग देखा, लगभग मैं कल देखी थी, मैं थोड़ा बिजी थी इसकी वजह से मैं ब्लॉग नहीं देख पा रही थी सबका, तो बट मैंने कल उनका एक ब्लॉग देखा, मुझे बहुत बुरा फील हुआ कि एक वुमेन जो प्रेग्नेंट है, प्रेग्नेंट वुमेन को सब बोलते हैं भगवान का रूप है, कुछ मत बोलो उनको, स्ट्रेस मत दो, टेंशन फ्री रहे, क्योंकि बीपी ऊपर नीचे हो जाता है, उसकी वजह से बहुत प्रॉब्लम होता है। तो अपना ब्लॉग डाली थी, अपने बच्चे का बर्थडे था, उनका गोद भराई का रस्म था, उस रस्म के बाद उनको एक कमेंट आया था, तो मैं बताती हूँ कमेंट क्या था, और वैसा कमेंट किसी को करना नहीं चाहिए, मुझे भी कोई बोल दे तो बुरा ही लगेगा। वो तो मान लो एक बिग यूट्यूबर है, तो उनको एक कमेंट आया, एक कमेंट आता है सरिता जी को, उनके गोद भराई की रस्म के बाद उसमें उनके बच्चा, उनके बच्चे का बर्थडे भी था उसी दिन, तो उस ब्लॉग को अपलोड करती उसके एक दो दिन बाद उनको एक कमेंट आता है, उनको एक गवार माँ का टैग दिया जाता है। एक कोई था जिसका नाम सरिता जी ने मेंशन नहीं किया, बट वो रो रही थी उस टाइम, और वो बोल रही थी उनका तबीयत भी खराब, उनको बुखार उखार ऐसे आ ही जा रहा है, बोल रही थी मेरा तबीयत ठीक नहीं है, फिर भी मैं अपनी सारी रस्में बराबर से कर रही हूँ, सब मैनेज करने की कोशिश कर रही हूँ। तो क्या होता है कि उनको दूसरा प्रेगनेंसी का बहुत आस था और उनको भगवान दे दी। भगवान बहुत कम लोग के नसीब में ऐसी खुशियाँ देती हैं, तो आप समझ सकते हैं जो ये, ये मेरा वीडियो देख रहे हैं, अगर जिसके पास बच्चे नहीं होंगे वो समझ सकती हूँ, मैं खुद समझ सकती हूँ ये प्रॉब्लम। तो तो उनको दूसरे बच्चे का आस था, उनको भगवान, उनकी भगवान ने सुन ली और उनकी झोली भर दी। तो वो का अपना गोद भराई का रस्म का सब वीडियो वीडियो डालती है, उसमें उनके एक कमेंट आता है। कमेंट तो वैसे सबको बहुत सी आती है, मुझे भी बहुत कमेंट आता है गंदा गंदा, तो उस कमेंट को सब इग्नोर कर देते हैं, बट कोई चीज़ रहता है ना हमारे दिल को चुभ जाता है। वही हाल सरिता जी के साथ हुआ। सरिता जी को एक कमेंट आता है जिसमें उनको बोला जाता है तुम गवार, तुम तो गवार हो, तुम अपने बच्चे को क्या संस्कार दोगी, जो तुम, तुम्हारा पति नचनिया है, और ऐसे ऐसे करके उनको बहुत चीज़ें बोली गई थी कि तुम अपने बच्चे को क्या संस्कार दोगी, गवार माँ हो, गवार ही रहोगी। तो मुझे तो समझ में नहीं आता कि सरिता जी किस एंगल से गवार उनको लगी। इतनी मस्त है, इतनी सुंदर है, उनका नेचर एक नंबर है, और गवार उनका वो कहीं विदेश गई थी घूमने, उस टाइम का ड्रेसअप देखिए एक नंबर है। और तो कहाँ से वो गवार है। और नचनिया की बात जो लेडी करके गई थी, मेरा बस एक ही क्वेश्चन है उन लोगों से जो बोलती हैं कि अरे इसके पति ने सर पे चढ़ा रखा है। देखो बाबा, मन तो सबका रहता है कि मैं ऐसा पहनूं, मैं ये करूं, मैं पार्टी करूं, मैं सार्टी करूं, सबका मन रहता है। जब जिसको वो चीज़ें नहीं मिल पाती ना तो बोलते हैं हम्म, कैसे ड्रेस पहनी है वो, उसको संस्कार नाम का चीज़ नहीं, सास ने सर पे चढ़ा रखा है। मैं पर्सनली बता रही हूँ, जिसको जो चीज़ें नहीं मिल पाती तो दूसरे को ऐसे बोलता हाँ मैं तो बहुत अच्छी हूँ, मेरे संस्कार बहुत अच्छे हैं, मैं तो ये सब चीज़ें नहीं करती, आज तक मैंने ये चीज़ें नहीं किया। और देखो मन सबका रहता है करने का, तो अपना सरिता जी अपना पार्टी वार्टी अटेंड करती रहती है, अपना ड्रेसअप उनको जो अच्छा लगता है पहनती हैं। तो बात आ गई उनके संस्कार और उनके गवार होने का बात पे, तो उनको ये चीज़ बहुत वो बोले कि ठीक है मैं गवार हूँ, मुझे गवार बोलो, बट मेरे बच्चे पे किसने आपको अधिकार दिया, आपको कौन ये
हर चीज़ मैं आप लोगों को दिखाऊँ वो ज़रूरी नहीं है। और रही बात केयरलेस माँ का अवार्ड, मैं माँ हूँ उसकी, मुझे पता है, बट मैं ऐसी सोच वालों को एक बात ज़रूर बोलना चाहूँगी कि चलो मैं तो केयरलेस माँ हूँ, मैं तो शेमलेस माँ हूँ, मैं तो गंवार।
बोल दिया कि आप मेरे बच्चे को आ, बोलो कि मेरे बच्चे का बिहेवियर कैसा है, आपने मेरे बच्चे को कितना देखा। और सही बात है, सरिता जी अपने बच्चे को ब्लॉग में बहुत कम से कम लाती हैं, वो ज़्यादा नहीं दिखाती मेरे बच्चे को ये हो गया, मेरे बच्चे को फीवर। वो सच में रियली मैं बताऊं तो सब यूट्यूबर अपना हर चीज़ एक एक चीज़ दिखाते हैं, मगर सरिता जी जो है ना अपना बच्चे का कमी दिखाती, मेरे बच्चे ने अवार्ड पाया क्या पाया। तो सरिता जी का यही कहना था कि जो मुझे गवार बोल रही हैं वो आए अपना बच्चा लेकर, मेरा बच्चा खड़ा रहा। सरिता जी का बच्चा अभी दस साल का है, और बोल रही थी वो आए और मैं अपना बच्चा लेके किसी भी मामले में कंपटीशन कराए, संस्कार या पढ़ाई या बिहेवियर किसी भी अदरवाइज कोई भी चीज़ में मेरे बच्चे का कंपेयर अपने बच्चे से करा जाएगा।
पता चल जाएगा।
और बात मैं करने वाली ये है कि सरिता जी ने ये बोला कि मैं गुड़गांव आज के दस साल पहले बस इसलिए आई अपने बच्चे को पढ़ाने के लिए, अपना पूरा फैमिली छोड़। और वो सच में सरिता जी बहुत बड़े परिवार से हैं, मायका भी बड़ा उनका है, ससुराल भी बड़ा है। उन बोल रही थी कि मैं अपना पूरा परिवार लेके चलती हूँ। सही भी बात है, परिवार तो लेके चलती हैं, हर फंक्शन पार्टी उनके पूरे फैमिली दिखते हैं। तो सरिता जी बोल रही बस अपने बच्चे के लिए पढ़ाने के लिए आए, और बोल रही मैं अपने बच्चे को बेस्ट स्कूल में पढ़ाती हूँ गुड़गांव के। यार जाहिर सी बात है पढ़ाएंगे ही ना, इतनी रिच है तो पढ़ाएंगे। और मेरा देखो ये है ना, मैं रिएक्शन वीडियो जब बनाती हूँ तो अगर मुझे बुरा लगता है, अगर उसके अंदर वो बुराई दिखती है तो मैं वो भी बोलती हूँ, ऐसा नहीं है। तो देखिए मुझे सरिता जी की अच्छाई दिखी तो मैं अच्छाई ही बोलूँगी, ज़रूरी नहीं मैं बुराई ढूंढ ढूंढ के कहाँ से बुराई है। और जो पहनने का और बोल दी उनके पति को बुढ़ापे में बच्चा पैदा करे, ऐसा कौन बोलता है कि बुढ़ापे में बच्चा पैदा। देखो भगवान, मैं अपना बोलती हूँ, मुझे अभी बच्चा नहीं हो रहा है, मुझे बच्चा खुद नहीं है तो मेरी एज कितना भी हो जाएगी, मगर मुझे आस रहेगी कि मुझे आज नहीं कल होगी। वो उम्र नहीं देखा जाता, इंसान का एक रहता है हमें माँ बनना जाए कितनी भी एज हो जाए। तो ये चीज़ बहुत गलत बोली, जो लेडी उनको बोल गई कि बहुत गलत बात बोल के गई कि बुढ़ौती में बच्चा तो को जो चालीस साल में बच्चा पैदा कर रहे हैं, पैंतालीस साल में बच्चा पैदा कर रहे हैं, तो क्या वो पाप कर रहे हैं कोई? देखो भगवान का दिन रहता है, जिसको मिल गया तो उसका कदर नहीं, और जिसको नहीं मिला वो उस चीज़ का जानता होगा भाई उस चीज़ का क्या महत्व होता है। तो मैं उन लोगों को बोलूँगी कि अगर आप किसी का भी वीडियो देख रहे हैं, उनके पति को नचनिया वचनिया बोले बोला गया, उस काफ़ी हर्ट हुई हैं, तो ये चीज़ बहुत गलत है। देखो कोई भी कमेंट किसी को भी करो, लिमिट में करो, किसी का कुछ अगर वो सच में बुरा हो रहा है तो तभी कमेंट करो, अदरवाइज़ ये सब बोलना गलत है। अगर आप खुद नहीं कर पा रहे तो दूसरे के ऊपर भी नहीं बोलना चाहिए। अगर और बुराई दिखता तो चलो ठीक है, मगर वो सच में सरिता जी बहुत अच्छा वीडियो बनाती हैं, हमेशा पॉजिटिव चीज़ें ही दिखाती हैं और दिल की अच्छी लगती हैं। आपको कैसी लगती है तो मुझे पता नहीं, और ना ही मुझे सरिता जी ने कुछ दिया है कि मैं उनकी तरफ से बोल रही हूँ, मुझे जो लगा वही बोल रही हूँ। और मेरा एक ही चीज़ बोलना है, अगर कोई भी प्रेग्नेंट वुमेन है तो उसको प्लीज़ आप लोग गलत कमेंट ना किया करिए, क्योंकि देखिए आप लोग के एक कमेंट से ना इंसान का माइंड थोड़ा इधर उधर हो जाता है इसकी वजह से। तो चलिए मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। अगर वीडियो पसंद आई तो प्लीज़ लाइक शेयर सब्सक्राइब कर दीजिएगा। आप ही लोग का हाथ है, आप ही लोग का मोबाइल है, मेरा तो है नहीं। तो अगर मेरे बारे में भी कुछ जानना है तो कमेंट करिएगा, मैं ज़रूर बताऊंगी। तो चलिए बाय बाय दोस्तों।